हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका PATHSHALA_RISHIKESH के यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों आज है शनिवार और हम लेकर के आए हैं आपके लिए आबकारी स्पेशल प्रैक्टिस सीरीज़, जो हर शनिवार को एक स्पेशल प्रैक्टिस सेट जो आबकारी एग्ज़ाम के हिसाब से बनाया जा रहा है, आपके रिवीजन के हिसाब से बनाया जा रहा है, वो है यहाँ पर। हम इसको सॉल्व करेंगे, सॉल्यूशन यहाँ पर है। ये पीडीएफ जो है इससे रिगार्डिंग वो आपको हमारे telegram channel, ध्यान से सुनिएगा, इस टेस्ट की फ्री पीडीएफ, फ्री पीडीएफ कहाँ मिल रही है आपको, तो हमारे telegram channel पर मिल रही है। टेली-, telegram channel का नाम क्या है, तो PATHSHALA_RISHIKESH। क्या नाम है? PATHSHALA_RISHIKESH, ठीक है, PATHSHALA_RISHIKESH के नाम से, PATHSHALA_RISHIKESH GROUP C। दोस्तों ये याद रखना कि आपको PATHSHALA_RISHIKESH के नाम से दो चैनल मिलेंगे, ऋषिकेश पाठशाला के नाम से भी हमारा चैनल मिलेगा, लेकिन PATHSHALA_RISHIKESH GROUP C जो चैनल है वो आपके लिए है। और उसमें आपको ये टेस्ट जो हम अभी किसके लिए करने जा रहे हैं, हम उत्तराखंड के लिए करने जा रहे हैं, ठीक है, तो ये आपको मिलेगा दोस्तों। टेस्ट सीरीज फ्री है बिल्कुल, आप अवेल कर सकते हैं और आप परचेज भी कर सकते हैं। आंसर की आपको पीडीएफ में मिल जाएगी, ये बिल्कुल एकदम है ना। तो ये टेस्ट हम शुरू कर रहे हैं, स्पेशल है आबकारी के लिए और स्टैंडर्ड क्वेश्चन बनाए गए हैं, आप एक बार करके देखिएगा। और एक और मैं आपको कंडीशन बना दूं, आपको जो भी क्वेश्चन अगर आपको ऐसा लगता है कि यार ये क्वेश्चन कैसे बना दिया, कहां से बना दिया, कौन सी बुक है, तो हम आपको परीक्षावाणी मैक्सिमम क्वेश्चन यहां पर परीक्षावाणी से रखे गए हैं। मैक्सिमम क्वेश्चन जो है प्रीवियस ईयर बेस्ड हैं, बस उनको थोड़ा अपडेट करके थोड़े नए ऑप्शन सेलेक्ट करके उनको बनाया गया, उनकी भाषा में थोड़ा बहुत परिवर्तन किया गया है दोस्तों, ठीक है। तो आप अगर चाहते हैं कि भाई ये क्वेश्चन कहाँ से दिया हमें बताओ, तो हम पेज नंबर के साथ तुमको बता सकते हैं, ठीक है। ये हमारा, हम ये एश्योर्ड करते हैं, ये है हमारे पाठशाला के टेस्ट सीरीज की क्वालिटी। बाकी आपकी मर्जी, टेस्ट देखिए, आपको उम्मीद है आपको पसंद आएगा, अच्छा आएगा। और एक और बात देखो, आबकारी के लिए दिन बड़े हैं, लेकिन मेहनत मत कम कर देना, सिलेक्शन तुम्हारे हाथों में है। आबकारी में कोई भी बहुत टॉप का पीसीएस का बच्चा नहीं जाएगा वहां पर करने के लिए। आपने अभी वीपीडीओ का रिजल्ट देखा, एकदम हाई गई है मेरिट, है ना। तो ये नहीं आपको समझना है, आप ये याद रखिए कि अगर आबकारी में मौका है तो एक अच्छा मौका है, वहां पर कोई ऐसा पीसीएस लेवल का नहीं टॉप पर कोई पहुंचेगा कि फिजिकल करके वहां पर नॉर्मल बच्चे पहुंचेंगे, आपके हम एज के बच्चे पहुंचेंगे। बस पढ़िए, ईमानदारी से डिलीवर कीजिए ताकि मार्क्स आपके अच्छे आए। चलिए, इससे पहले कि आपने क्वेश्चन का आंसर कर लिया और आप कहें कि अरे क्या बकवास कर रहे हो, तो भैया टू एक्स पे कर लेना, आंसर मिल जाएगा, ठीक है। चलो हम क्या कर रहे हैं, उत्तराखंड हिंदी इस तरीके से सेक्शन बांटा गया है। मैं जीएस का फैकल्टी हूं, जीएस अच्छा पढ़ाता हूं, ज्यादा ठीक पढ़ाता हूं। अब होगा क्या कि उत्तराखंड में मैं आपको एक्सप्लेनेशन थोड़ी कम दूंगा, आंसर फटाफट बताऊंगा। पहला क्वेश्चन से शुरू कर रहे हैं, स्पर्श गंगा अभियान 2009 की शुरुआत किस स्थान से की गई थी? तो दोस्तों ये जो 2009 में स्पर्श गंगा जो अभियान है ये टिहरी विश्वविद्यालय के बच्चों ने शुरू किया था, तो ठीक है। तो मुन्नी की रेती, मुन्नी की रेती टिहरी है ना, तो ये वहां पर से शुरू हुआ था, माफ करना टिहरी विश्वविद्यालय मैंने बोल दिया, ठीक है। मुन्नी की रेती जो टिहरी है वहां से ये अभियान की शुरुआत की गई थी, 2009 में इसकी शुरुआत की गई थी दोस्तों, ठीक है। उम्मीद है आपको ये बात समझ आएगी।
तो ये क्वेश्चन है, बहुत सिंपल क्वेश्चन है, बिल्कुल एकदम बेसिक रखे गए हैं ताकि आपको थोड़ा ध्यान रहे। चलिए आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, सेकंड क्वेश्चन कह रहा है अंग्रेजी के प्रसिद्ध बाल साहित्यकार रस्किन बॉन्ड। कौन है बाल साहित्यकार रस्किन बॉन्ड, जो कि मंसूरी में रहते हैं, कि प्रथम रचना है। देखो एक बात मेरी समझना कि इंफॉर्मेटिव पेपर है, रिविजन ज्यादा हो, 80% रिविजन, 100 क्वेश्चन 400 के बराबर हो, ताकि तुम पेपर में अच्छा कर सको। तो रूम ऑफ द रूफ बिल्कुल प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, एकदम इसको आप कर देंगे। अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, अगला क्वेश्चन कह रहा है शिक्षकों के प्रशिक्षण के लिए माइक्रोसॉफ्ट अकादमी की स्थापना कहां की गई। देखो जो माइक्रोसॉफ्ट जब भी बात आती है किसके लिए बोल रहे हैं, ये बात कर रहे हैं कि कई चीजों के लिए हो सकता है स्थापित, यहां पर शिक्षकों के प्रशिक्षण के लिए है। और जब भी ऐसी हाईटेक कंपनी की बात होती है तो मेरी बात याद रखना कि देहरादून आपको मैक्सिमम आंसर मिलेंगे, क्योंकि राज्य की राजधानी है भाई। अगले क्वेश्चन पे आओ। अगला क्वेश्चन उम्मीद है स्क्रीन पर साफ साफ दिखाई दे रहा होगा, मैच द फॉलोइंग है, तुम वीडियो पॉज करके कर लेना, मैं फटाफट इसका आंसर बता दे रहा हूं। सबसे पहले जो भी बच्चा इस क्वेश्चन को देखेगा, ये एक क्वेश्चन इसको बनाने में मेहनत भी ज्यादा ज्यादा लगती है, वन लाइनर नहीं टाइप, ठीक है, ताकि तुमको रिविजन मिले, अच्छा मिले, सारी चीजें पता चले। सबसे पहले मोनाल परियोजना, तो मोनाल एक और एक ग्यारह के साथ है, अकेला नहीं है मोनाल, है ना, आपको पता ही है। नंदा गोरा 2018 की है, महालक्ष्मी 2021 की है और डोली सेवा योजना 2012 की है, अगर मैं गलत नहीं हूं तो। तो इस हिसाब से आंसर को जरा फटाफट देखेंगे तो डी आंसर हो जाना चाहिए। पहले का सी कह रहा है, बात खत्म हो गई, नहीं, अच्छा दूसरे का ए भी चेक करना है, ठीक है ठीक है, ओके गॉट इट। तो हो गया भैया, डी आंसर हो गया, मिला लेना, चेक कर लेना, कोई दिक्कत परेशानी नहीं, हम आंसर बता देंगे, अगर कुछ गलती हो जाएगी तो भी बता दूंगा। अगला है क्राफ्ट डिजाइन केंद्र की स्थापना कहां की गई है? क्राफ्ट डिजाइन, ठीक है, क्या देहरादून है, क्या हल्द्वानी है, क्या काशीपुर है, क्या ऋषिकेश है? तो भैया काशीपुर में है आपका क्राफ्ट डिजाइन केंद्र, जबकि ऋषिकेश में क्या है? ऋषिकेश में पशु पशुपालन, पशुपालन का कुछ केंद्र है, यहाँ पर पशुपालन का कुछ केंद्र है, है ना, वो तो ये है। हल्द्वानी की अगर बात करें तो यहाँ पर हाई कोर्ट, अब हमारा नैनीताल का हाई कोर्ट शिफ्ट होने वाला है। देहरादून में तो बहुत सारे संस्थान हैं, सारे के सारे संस्थानों का हेडक्वार्टर लगभग वहीं मिल जाता है। अच्छा, टिहरी बांध, अगला क्वेश्चन टिहरी बांध। टिहरी बांध जो है उत्तराखंड की शान। आ जाओ, के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन गलत है, कौन सा सुनना है, चुनना है, गलत कथन चुनना है। चार ऑप्शन है, फटाफट पढ़ डालो तो जहां से तुम्हारा मन करे। दुनिया का पांचवा सबसे ऊंचा बांध है, हमें नहीं पता। इसका डिजाइन जेम्स ब्रून ने तैयार किया था, यही तो हमें पता है। 1972 में मंजूरी मिली थी, बिल्कुल। इसका जलाशय बयालीस वर्ग किलोमीटर में फैला है, बयालीस वर्ग किलोमीटर में। तो जरा मुझे बताना इसके जलाशय का, इसके जलाशय का स्थानीय नाम बताना है, क्या बताना है? इसके जलाशय का स्थानीय नाम बताना है। दुनिया का पांचवा सबसे नहीं है बल्कि कौन सा है? चौथा। बताना क्या था? गलत है। तो भैया गलत जो है आ, गलत जो है गलत वो पहला ऑप्शन हो जाएगा, क्वेश्चन नंबर छह का पहला आंसर है ए, ठीक है। चलो अगला क्या बताना है तुमने, जो टिहरी बांध है उसका जो जलाशय है जो बयालीस वर्ग किलोमीटर पर फैला है उसका स्थानीय नाम क्या है, स्थानीय बताना है। और ये कैसा क्वेश्चन है प्यारे बच्चों, ये एच डब्ल्यू वाला क्वेश्चन है, होमवर्क वाला क्वेश्चन है, क्योंकि तुम होम से ये को आंसर दे रहे हो, कहां से, होम से, घर से दे रहे हो, घर से। चलो आ जाओ, प्यार से बैठ करके इस पूरे चैनल पूरी वीडियो को देखना, आपको बड़ा मजा आएगा। अच्छा, Garhwal motor users cooperative transport society limited की स्थापना किस वर्ष की गई है? एक बात आज नोट कर लो जितने भी प्यारे बच्चे पढ़ रहे हैं, जब जब ऐसा क्वेश्चन दिखे और जब जब तुम संस्थान पढ़ो तो तुम देखोगे कई सारे सिमिलर नाम वाले, सिमिलर नाम वाले संस्थान बनते हैं। तो मान के चलना कि एग्जामिनर वहीं बैठा है, एकदम एग्जामिनर वहीं बैठा है और वो क्या करने वाला है, वो तुम्हें उसी को उस ऑप्शन को ऊपर नीचे करके तुम्हें देने वाला है ताकि तुम कंफ्यूज हो। कंफ्यूज होगे तुम देखोगे अच्छा उनचालीस है क्या, अच्छा इकतालीस है क्या, अच्छा हमने तो गढ़वाल ऑनर्स पढ़ा है, कुमाऊं ऑनर्स पढ़ा, ये क्या है, ये मोटर यूजर्स कोऑपरेटिव है, जो मोटर को यूज करते हैं उनके लिए ये बात है और इसका आंसर 1958 होगा। प्यारे बच्चों अगर दिल टूटा तो कोई बात नहीं, अगले क्वेश्चन पे आगे बढ़ेंगे। अगला क्वेश्चन समझेंगे, बुरा नहीं मानना। किस जनजाति में, किस जनजाति में विवाह से पहले सांग जांगी और पिट्ठा संस्कार संपन्न होता है? प्यारा क्वेश्चन, जनजाति उत्तराखंड में is very very important. So सांग जांगी और पिट्ठा संस्कार संपन्न होता है तो किस में होता है? तो भाई देखो सांग जांगी और पिट्ठा मतलब साथ में जाना है और पीठ में बैठ के जाना है, इसके लिए तो राजी होना पड़ेगा कि साथ में कोई जाना चाहता है। सांग जांगी मान लो और पीठ में बैठ के, पिट्ठा में बैठ के कौन, तो राजी कर लो, तो ये हो जाएगा Raji is the right right answer. Next में आते हैं और देखो एनर्जी बनी रहेगी अगर तुम कमेंट करोगे तो, अपनी बताओगे जो भी तुम्हें समस्या इस प्रैक्टिस सेट में लगी, जैसा भी लगा अपने व्यूज जरूर देते रहना, मेरे साथ ही तुम्हें आनंद आएगा, मजा आएगा, ठीक है। चलो 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तराखंड के संबंध में कौन सा युगम त्रुटिपूर्ण है? तुम कहोगे ऐसा पेपर तो एग्जामिनर नहीं बनाता, मेरे भाई तुम्हारे लिए रिवीजन के लिए बनाया है, पूरा जनगणना रिविजाइन रिवाइज होगा, जो कमी रह जाएगी वो भी दूर होगी। ये हमारे प्रैक्टिस सेट की है, सिर्फ दवा ही नहीं है, दवा भी हमारे प्रैक्टिस सेट में तुम्हें मिल रही है। आओ जनघनत्व क्या कहते हैं जनघनत्व को? भैया एक स्क्वायर किलोमीटर में रहने वाले लोगों की संख्या को, औसत संख्या को जनघनत्व कहा जाता है। उत्तराखंड का स्थान क्या है? उत्तराखंड का स्थान पच्चीसवां है क्या? बिल्कुल बताना क्या है। अच्छा त्रुटिपूर्ण बताना है प्यारे बच्चों, इसको हाईलाइट कर लेंगे, ठीक। महिला साक्षरता में स्थान बीसवां है क्या? बिल्कुल। अगर महिला में इतना है तो मेरे पुरुष साथियों क्यों भी तुम पीछे हो, तुम तो अच्छा ही कर रहे हो, तेरहवें नंबर पे तुम हो। लिंग अनुपात में स्थान सत्रहवां है क्या? नहीं भैया, लिंग अनुपात में स्थान सत्रहवां नहीं है। सत्रहवां तो किसमें है? सत्रहवां तो साक्षरता में है। औसत साक्षरता हमारी कितनी है? तो इतनी तो गलत तो यही हो गया। जनसंख्या की दृष्टि से इक्कीसवां है, बिल्कुल जनसंख्या की दृष्टि से इक्कीसवां है। पहले तक कितना था? बीसवां। तेलंगाना के बनने के बाद क्या हो गया? इक्कीसवां। मानते हो क्या बात, क्वेश्चन में दम है क्या?
आगे आओ, आगे आगे आओ, चलो। वारुणी वारुणी पंचकोशी <clears throat> अरुण वारुणी पंचकोशी यात्रा किस जनपद में होती है, किस जनपद में होती है, यह है क्वेश्चन। टिहरी, चमोली, उत्तरकाशी और रुद्रप्रयाग। बड़ी प्यारी है तो तुम्हें मुझे बताना, मतलब बताना क्या है, मैं ही बता दे रहा हूं, उत्तरकाशी में होती है। कौन सी होती है? उत्तरकाशी में होती है दोस्तों, ठीक है। चलो ये आपको ध्यान रखना है, वारुणी पंचकोशी में, रुद्रप्रयाग, ये सब है। दसवां आंसर क्वेश्चन था। अगला क्वेश्चन करते हैं आपकी स्क्रीन पर ग्यारहवां। ये ग्यारहवें नंबर का क्वेश्चन है, तो ग्यारहवें नंबर का क्वेश्चन जरा आराम से करना क्योंकि ग्यारहवें क्वेश्चन में गलती हो सकती है, मैच द फॉलोइंग है ना, मेरे से भी गलती हो सकती है, ध्यान से देखो। चलो सुमेलित नहीं है, क्या नहीं है? सुमेलित नहीं है, तो सुमेल करना है इसको और कुछ नहीं। भारत का एडिनबरा, रानीखेत, हिमालय की द्वारिका, द्वारहाट, बलना, कोसानी, छोटा कश्मीर। देखो ऐसे प्रकार के क्वेश्चन में सबसे पहले वो कर लो जो तुम्हें आता है, जैसे बलना कोसानी बच्चा बच्चा जानता होगा, छोटा कश्मीर पिथौरागढ़ बच्चा बच्चा जानता होगा, हिमालय की द्वारिका द्वारहाट। तो अब भारत का एडिनबरा क्या? रानी की खेत? नहीं नहीं, रानी की खेत तो नहीं हो सकता। भारत का एडिनबरा कौन है? तो ऐसा है कि मंसूरी। ऐसा कौन कहता है? ऐसा हमारी परीक्षावाणी कहती है, बाकी तुम्हारी जैसी मर्जी तुम वो सोचो। आगे आओ। अच्छा, अगर आप ऋषिकेश शहर से हो, आसपास से हो, आप तैयारी करना चाहते हो तो हमारा Pathshala_Rishikesh में ऑफलाइन बैच चल रहा है, वो भी आप ज्वाइन कर सकते हैं, है ना। चलिए, राज्य में स्थित चारों धामों का हरिद्वार से दूरी के आरोही क्रम में निम्न में से कौन सा सही है? सबसे पहले प्यारे साथी, ये आरोही क्रम क्या होता है ये समझो। देखो दोस्तों, अवरोही, अवरोही, ठीक, और ये है आरोही। अवरोही का मतलब है घटते क्रम में, घटते, ओहो ज्यादा नीचे हो गया, इधर लिख लेते हैं अवरोही, अवरोही, ठीक, अवरोही, अब सही है, अब सही है। और अवरोही का मतलब होता है घटते, घटते क्रम में, ठीक है, घटते क्रम में। अब घटते क्रम में तो अवर आरोही का क्या हुआ? बढ़ते क्रम में, बढ़ते क्रम में मतलब हो गया, ठीक है, बढ़ते, इसका मतलब हो गया क्या? इसका मतलब है बढ़ते क्रम में, इसका मतलब है बढ़ते क्रम में। तो जरा मेरी बात समझना, बढ़ते क्रम में अगर आंसर दिया है तो बद्रीनाथ तो हो गई। देखो बड़ा प्यारा खेल खेला है इन्होंने, तो ये इसका आंसर हो जाएगा, क्योंकि यमुनोत्री पहले पे चाहिए, बद्रीनाथ लास्ट में चाहिए, बद्रीनाथ, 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 केदारनाथ, गंगोत्री, बद्रीनाथ। ये है दूरी के क्रम में। किस क्रम में? हरिद्वार से दूरी के क्रम में। बेसिक क्वेश्चन है, इसमें भी बच्चा गलती करता है। यात्रा चल रही दुनिया भर की, न्यूज में लगातार छप रहा, फिर कोई सवाल आ जाएगा, ऐसा घबरा के बैठोगे। तो रिवीजन करो मगर प्यार से। आगे आओ, अगला क्वेश्चन इसी प्रकार का मिलता है। सारी पर्वत चोटियां रट डालो बिना देर करे। निम्नलिखित पर्वत चोटियों को आरोही क्रम में, अगेन आरोही आ गया। अगर आरोही आ गया तो मतलब क्या याद रखोगे प्यारे बच्चों? बढ़ते बढ़ते क्रम में। बस इतना व्यवस्थित कीजिए, कर दो भैया। तो देखो पंचाचूली, पंचा, पंच नहीं है, इसकी हाइट है 6904। माना, माना कितनी है? माना कितना माना? मेरा माना 7272, मुझे 72 तभी मैं मानूंगा। चौखंबा कितनी है? सिक्स नाइन, चौखंबा कितनी है ये मैं भूल गया शायद, चौखंबा आई थिंक है ना, तो सेवन वन कुछ 7000 के कुछ होगी इसकी, देख लेना जो भी होगी। तो इसका आंसर देखें जरा, आंसर है इसका ये वाला 3412, 3412, 34 मतलब भागीरथी सबसे छोटी है, भागीरथी की हाइट जो है वो है।
छः हज़ार सात सौ छप्पन है, ठीक है। कैमरे से भी भूल जाता हूँ ना कई बार मैं। <coughs> और चौखंबा की है सात हज़ार एक सौ अड़तीस, सात हज़ार एक सौ अड़तीस, ठीक है। ये कुछ नहीं है जो आज प्रैक्टिस सेट हमने ऑफलाइन में करवाया, ऐसा प्रैक्टिस सेट दिया जाता है, वही ये प्रैक्टिस सेट है, उसमें आंसर टिक हमने कर देते हैं ताकि हम घबराएं नहीं, ठीक है, उत्तराखंड में खास करके। चलो आगे आ जाओ प्यारे साथी, समझो निम्न में से कौन सा, निम्न में से कौन उत्तराखंड में क्रमशः गोरखाओं का अंतिम व प्रथम सूबेदार था? मेरी बात ध्यान से समझना, फटाफट आंसर करना। चलो स्क्रीन पर देखो, सवाल एकदम सटीक लगाते हैं, ये रहा जी। आंसर करो जरा, वीडियो को पॉज कर लो, अपना आंसर लगा दो, क्योंकि कई लोग फिर डरने वाले हैं प्यारे साथियों, तो जरा देखना, मेरी बात समझना। गोरखाओं का अंतिम व प्रथम, अंतिम कौन था और प्रथम कौन था, ठीक है। तो अगर देखा जाए तो प्रथम कौन था? प्रथम सूबेदार था सुब्बा जोगमल शाह, तो जोगमल शाह दो में है। अंतिम कौन था? तो देखो फ्रेजर साहब बहादुर। अब जिस जिस बच्चे ने अगर कहीं और से पढ़ा है उसको ऐसा लगता है कि सर ये क्या बात है, अंतिम गोरखाओं का ये था क्या? तो देखो ऐसा कौन सी बुक बताती है प्यारे साथियों, ये सवाल अजय रावत से लिया गया है, है ना, नाम तो ले सकते हैं उनका, रावत जी से लिया गया, चलो जी भी लगा लो और बताओ, ठीक, वहां से लिया गया। तो इसलिए मैं तुम्हें सोर्स भी बताऊंगा, फर्जी सवाल नहीं डालूंगा, पूरा एक्सप्लेन करेंगे भैया। आगे आओ, देवप्रयाग में <clears throat> ठीक, कुछ गलत मैंने पीछे वाले क्वेश्चन में कर दिया क्या? आई थिंक सी का डी कर दिया क्या? नहीं नहीं, सी तो करा, सी ही करा, ठीक ठीक ठीक, okay got it got it. C. Devprayag में संस्कृत पाठशाला की स्थापना किस टिहरी नरेश ने करी थी? किस टिहरी नरेश ने, कहां पर? देवप्रयाग में। Devprayag is very very important. जो हमारा टिहरी प्रशासन है, टिहरी जो सल्तनत, जो टिहरी शासन रहा है सुदर्शन शाह के समय से, तो बड़ा इंपॉर्टेंट रहा है उस समय के बाद से, वो तो एग्जाम में आता ही है। तो उससे पहले भी जो कुछ क्वेश्चन है वो बड़े इंपॉर्टेंट है। देवप्रयाग में संस्कृत पाठशाला की स्थापना किस नरेश ने की थी? तो भाई भवानी, भवानी शाह ने की थी। किसने की थी? भवानी शाह ने। कब की थी? तो ऐसा सब लगभग है मामला, कहाँ? 1861 का। मानते हो क्या बात? चलो आगे चलते हैं, बुरा नहीं मानना, ठीक है। चलो 15 क्वेश्चन हो गया, आगे चलते हैं। आगे अगर हम देखें, आगे अगर हम देखें तो अगला क्वेश्चन 16 है, कह रहा है किस नदी घाटी क्षेत्र में सीसा सिल्का सैंड पाया जाता है? सिल्का सैंड, सीसा पाया जाता है, दैट मीन लेड पाया जाता है। तो देखो जो देहरादून वाला क्षेत्र है, जहां टोंस नदी जो क्षेत्र है, मतलब देहरादून से आप और आगे चले जाएंगे तो टोंस नदी जो क्षेत्र है वहां पर यह पाया जाता है। अगले क्वेश्चन पे, मेहरूड़ी में कस्तूरी मृग अनुसंधान केंद्र की स्थापना कब की गई? तो इट्स आंसर 1977 में। बुरा नहीं मानना, सही से समझना, उन्नीस में, ठीक है। गलत युगम का चयन कीजिए, गलत युगम का चयन कीजिए। देवरिया ताल, रिया देवरिया, देवरिया रुद्रप्रयाग, ठीक, मणिभद्र ताल चमोली, लामा ताल उत्तरकाशी, हरीश ताल चमोली। सोचो जरा, देवरिया, देवरिया रुद्रप्रयाग में रहती होगी, देवरिया ऐसा समझ लो, मणिभद्र चमोली में ही है, माणा जैसे, लामा ताल Uttarkashi is very very important, Tibet के साथ मामला। हरीश ताल, हरीश ताल, हरीश भैया यहाँ नहीं रहते, हरीश भैया कहाँ रहते हैं? हरीश भैया नैनीताल रहते हैं, ऐसा हमें किताबों ने बताया है। उम्मीद है आप तो अब तक समझ आ रहा होगा और सही चल रहा होगा मैटर, और बढ़िया एकदम याद कराएंगे आपको एक्सप्लेनेशन के साथ। अगला आओ क्वेश्चन नंबर 19 कह रहा है प्यारे साथी, बिरमा, गागस, विनो आदि किसकी सहायक नदियां हैं? किसकी सहायक नदियां हैं? तो ज्यादा सोचना नहीं था, बिरमा, गागस, बिनो पश्चिमी रामगंगा की, पश्चिमी रामगंगा की सहायक नदियां हैं, ठीक है, ये सीधा सीधा आंसर है। अच्छा, आपने बताना है, आपने बताना है कौन सा क्वेश्चन, फिर से याद रखो होमवर्क, क्योंकि होम में तुम बैठे हो, होम में तुम बताओगे कि भैया जो दूधा तोली, दूधा तोली श्रृंखला है, दूधा तोली जो पर्वत की पदस्थली है, वहां पर, वहां पर, वहां से कौन सी नदियां, कौन सी, कौन सी नदियां निकलती हैं? क्या बात कर रहे हो, कौन सी नदियां निकलती हैं? ठीक है, उम्मीद है तुम्हें समझ आएगा कौन सी नदियां निकलती हैं ये बताना है। तो दूधा तोली श्रृंखला से कौन सी नदी निकलती है ये बताना है। आगे चलते हैं, अगला देखना उत्तराखंड में, अगला देखना उत्तराखंड में, उत्तराखंड में जन्म मृत्यु पंजीकृत कराने की प्रथा किस ब्रिटिश गवर्नर द्वारा शुरू की गई थी? क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, बीस, किस गवर्नर जनरल द्वारा जो था ये इसको शुरू किया गया था? तो आंसर है William Traill. Twenty, question number twenty, बीस कह रहा है ऐसा बड़ा प्यारा क्वेश्चन था, आराम से इसको कर लोगे, कहीं कोई समस्या नहीं आएगी। अगला क्वेश्चन यहाँ है ट्वेंटी वन, ठीक है, ट्वेंटी वन पे आते हैं। वर्ष उन्नीस सौ सात में गोरक्षणी सभा की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? गौरक्षणी, सबसे पहले नाम देखो क्या है, गौरक्षणी सभा, डायरेक्ट याद करा देता हूं। सात में मिलकर, किसने? उन्नीस सौ सात में मिलकर सारी सात की सात गायों को एक गौरक्षणी सभा बनाई। किसने बनाई भाई, कौन बनाएगा उन्नीस सौ सात में? जिसके पास क्या होगी, माया होगा, माया धनी होगा, धनी धनी राम होगा, ठीक है। चलो आगे आ जाओ, अगला क्वेश्चन देखो, निम्नलिखित दर्रे एवं उनके युगम में से कौन सा युगम त्रुटिपूर्ण है? तो बड़े प्यार से याद करना है, कुछ नहीं। कालिंदी उत्तरकाशी चमोली के बीच एकमात्र दर्रा, बड़े प्यार से एकदम रट लो, काली भैया रहते कहां, उत्तरकाशी चमोली के बीच। घाट रलिया है पिथौरागढ़ तिब्बत, ये भी सही है, बताना क्या है, त्रुटिपूर्ण है, त्रुटिपूर्ण है, बताना है। सलसला दर्रा, सलसला उत्तरकाशी और तिब्बत है क्या? नहीं भैया, ये तो चमोली आ जाएगा, क्या आ जाएगा, चमोली आ जाएगा। तो क्या गलत हो गया, यही गलत हो गया, यही गलत हो गया। बारह होती चमोली और पिथौरागढ़, यस बारह होती यही है, D is the right right answer, मतलब डी तो सही है पर आंसर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा, आंसर हो जाएगा सी बाईस का, ठीक है, गॉट it. चलो प्यारे साथी आगे आओ और प्यार प्यार समझो कि अगला क्वेश्चन क्या है, फेमस है। अगर उत्तराखंड जो बन रहा है उत्तरा, उत्तराखंड जो बना, उत्तराखंड जो बन रहा है का नहीं, उत्तराखंड जो बना, उत्तरांचल जो बना, एक समिति हमारी राजधानी जो बनी उससे संबंधित मामले, कौशिक समिति का एक इंपॉर्टेंस है, ठीक है। तो कौशिक समिति 1994, कब? 1994, आप याद रखेंगे, ठीक है। तेईस, क्वेश्चन नंबर तेईस का आंसर सीधा सीधा है, आगे आ जाओ। हालिया दिनों में खूब न्यूज में रहे और चर्चा में रहे हैं, ऑप्शन चार हैं तो समझो आपके कितने क्वेश्चन तैयार हो रहे हैं, सिर्फ फर्जी पेपर बना करके तुम्हारे हाथ में नहीं दे रहे। आगे आओ, मिलान कीजिए। वन हीलिंग स्टेशन, कहां पर वन हीलिंग होगा? तो डायरेक्ट आंसर ही बता रहा हूं, ज्यादा टाइम नहीं आपसे लूंगा। वन हीलिंग, वन को हील कर देंगी रानी माता, रानी खेत में, ठीक है। ए का हो गया डी, वन का डी, वन का डी, आंसर कर लूं क्या? चलो ठीक है। क्रोकोडाइल, देखो आपकी खटीमा, खटीमा है ना, खटीमा खाट खड़ी हो जाएगी अगर क्रोकोडाइल आ गया तो, क्रोकोडाइल आ गया तो क्या हो जाएगी? खाट खड़ी हो जाएगी, खटीमा उधम सिंह नगर, ठीक। एरोमा, एरोमा एरोमेटिक, पहला एरोमेटिक गार्डन कहाँ? पहला, देखो पहला, पहला कहाँ? लाल कुआं में, कुएं से क्या आ रहा है? एरोमा आ रहा है, अलग खुशबू टाइप की, ठीक है। ऑर्किड क्या बना? मंडल चमोली में, तो ये हो गया आंसर। तो करेंगे तीन का, करेंगे बी, तीन का बी इसी में दिख रहा है, तो ये हो गया आंसर, ठीक है। तीन का बी दिख रहा है, चार का सी दिख रहा है, ए का डी दिख रहा है, बस डन। चलो भाई आओ फिर से देखो, गलत युगम चुनो, मतलब सोच के देखो टीचर ने कितनी मेहनत करी है, उसने एक क्वेश्चन डाला, लेकिन ताकि रिवीजन आपका डबल हो, आराम से आप पेपर करो। ना पढ़ने वाले के लिए तो टफ है, और पढ़ना, जो पढ़ना चाहता है, सुधार करना चाहता है, वो ये सोच रहा है कि चलो अभी नहीं हो रहा, अगले पेपर के लिए मैं पढ़ रहा हूं, अगले पेपर में तो होगा, तो नाम तो आएगा, बस लगे रहना है तुम्हें। गलत युगम का चयन कीजिए, किसका चयन कीजिए? गलत युगम का। विकास पुरुष नारायण दत्त तिवारी, गुरु ब्राह्मण, जिम कॉर्बेट, गलत युगम। Medicine man Manish Pant, apple man Ramesh Bhateja, नहीं नहीं, हर बच्चा बच्चा जानता है कि रमेश भटेजा को तो क्या कहते हैं? टॉयलेट मैन कहते हैं। क्या कहते हैं? टॉयलेट मैन कहते हैं, ठीक है, टॉयलेट मैन कहते हैं। तो अब आंसर क्या होना चाहिए उस हिसाब से अगर देखा जाए तो इंद्र सिंह बिष्ट, ठीक, इंद्र सिंह, इंद्र सिंह बिष्ट, ठीक है ब्रो, इंद्र सिंह बिष्ट जो है वो होना चाहिए आंसर। आगे आते हैं, चलो प्यार से समझो। अगला क्वेश्चन देखो, हलसन साहिब ऑफ गढ़वाल पुस्तक के लेखक कौन है? हलसन साहिब ऑफ गढ़वाल, तो दुर्गाचरण काला, एकदम दे मारोगे ये क्वेश्चन, ज्यादा टाइम नहीं लगेगा। हलसन साहिब ऑफ गढ़वाल, दुर्गाचरण काला, उन्होंने लिख डाला, ठीक है, Halsan Sahib of Garhwal. 26 is the right right answer, Durgacharan Kala. आगे चले अगले क्वेश्चन की तरफ, प्रैक्टिस सेट बड़े प्यार से देखना। फोक, फोल्क गॉड, ये लोक देवता, फोक गॉड है ये, ठीक है, ये मैं सही कर दे रहा हूं। फोक गॉड म्यूजियम किस स्थान पर निर्माणाधीन है? किस स्थान पर निर्माणाधीन है यह आपने बताना है। तो अल्मोड़ा इसका आंसर है, सल्ट अल्मोड़ा में, ठीक है। कहां पर है? सल्ट अल्मोड़ा में निर्माणाधीन है। मतलब जैसे लोक नृत्य होते हैं, लोक आभूषण होते हैं, लोक संगीत होता है, इसी तरह से फोक गॉड म्यूजियम बन रहा है। क्या बन रहा है? मंदिर नहीं, म्यूजियम तैयार हो रहा है। तो ये कहां पर है? निर्माणाधीन है, कहां? सल्ट अल्मोड़ा में। अगला क्वेश्चन देखो, फिर से गलत युगम, चलो कितना बढ़िया टीचर है। चलिए, पुस्तक और लेखक है tree tops, Ruskin Bond, Himalayan travels, Jot Singh Negi, Holy Himalaya, E Sherman Oakley, Nanda के जागर, बसंती बिष्ट। ये सही मैच है, ये सही मैच है, ये भी सही है। Tree tops, T tree tops जो लिखा गया है वो लिखा है जिम कॉर्बेट ने। किसने लिखा है? जिम कॉर्बेट ने लिखा है, ठीक है। आ रही है बात समझ में? तो आंसर क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा 28 का। उम्मीद है कि प्रैक्टिस सेट आपने कर लिया होगा। अगर प्रैक्टिस सेट नहीं करा, पहले telegram channel ज्वाइन करो और वहां पर ना फ्री क्विज भी होती है। क्या होती है? फ्री क्विज, तो वो भी हमारी अटेम्प्ट करो, एकदम बढ़िया। और तुमसे हमें क्या चाहिए? बस थम्स अप ही तो चाहिए यार। जब हम तुमको कुछ दे रहे हैं, दुनिया में कोई किसी को फ्री नहीं देता, हम तुमको ये चीज़ दे रहे हैं, तो बस क्या यूट्यूब सब्सक्राइब कर दो, चैनल सब्सक्राइब कर दो, खाली देख क्या रहे हो, वो लाल बटन तुम्हारे बगल में होगा, दबा ही दो जब इतना हो रहा है तो, ठीक है। खाली देख रहे हो, सब्सक्राइब करो यार, शेयर करवाओ यार, अगर अच्छा पढ़ा रहे हैं तो थोड़ी सी मदद तुम भी करो हमारी। तुम भी तो चाहते हो कि ईश्वर तुम्हारी मदद करे, तभी तो करोगे जब तुम दूसरों की करोगे। चलो सब्सक्राइब कर डालो। आगे देखो, प्रदेश में पहली हेली सेवा अगस्त मुनि से केदारनाथ के लिए किस वर्ष शुरू की गई थी? पहली हेली सेवा केदारनाथ, केदारनाथ चारों धाम न्यूज में है, कुछ ना कुछ ना आए मन ही लग जाए, ऐसे क्वेश्चन है। चलो देखो, तो देखो पहली सेवा 2003 में स्टार्ट की गई थी। कब की गई थी? 2003 में। मैं देखूं किस कंपनी ने करी थी, भाई पवन हंस एक कंपनी थी, पवन हंस एक कंपनी है मतलब, और उसने ये स्टार्ट किया था। आगे क्वेश्चन आते हैं, थोड़ा जल्दी करते हैं, टाइम लग जाएगा। ऋषिकेश कर्णप्रयाग रेल मार्ग के सभी स्टेशनों में से सबसे ज्यादा प्लेटफॉर्म किस स्टेशन पर होंगे? सही से पढ़ना, श्रीनगर में होंगे। चलो जल्दी। निम्न में से कौन सा उत्सव प्रत्येक 12 वर्ष में नहीं मनाया जाता? क्या प्यारा क्वेश्चन है कि कितने उत्सव ऐसे होंगे जो 12 वर्ष में मनाए जाते होंगे? बहुत होंगे, तो कौन कौन से हैं देखो जरा। <coughs> घंडियाल देवता की जात, ये टिहरी में मनाया जाता है, ठीक है। कंडाली उत्सव <coughs> कंडाली उत्सव पिथौरागढ़ में मनाया जाता है। जुमाली उत्सव पिथौरागढ़ में मनाया जाता है। पांडुकेश्वर, ये इसका आंसर है पांडुकेश्वर, मेरी बात समझना, पांडुकेश्वर जो आंसर है वो है हर छह साल में मनाया जाता है। कहां मनाया जाता है? हर छह साल में मनाया जाता है। मान रहे हैं क्या बात को, समझ में आ रही है क्या बात? हर छह साल में मनाया जाता है। पांडुकेश्वर कहाँ है? तो भैया पांडुकेश्वर कोई बताने की जगह है क्या? चलो चमोली में है। आगे आओ फटाफट, है ना। चलो गलत युगम का चयन कीजिए, चयन कीजिए। सोमनाथ मेला अल्मोड़ा है क्या? जी गलत युगम है ना। जिया रानी मेला नैनीताल है क्या? बौरानी मेला पिथौरागढ़ है क्या? और चैतोल मेला बागेश्वर है क्या? तो भाई सोमनाथ तो अल्मोड़ा, ये बड़ा फेमस है पशुओं का मेला। जिया रानी नैनीताल में ही है, बौरानी भी पिथौरागढ़ में है। अच्छा बागेश्वर में कौन है? जो बागेश्वर का अगर कोई बच्चा वीडियो देख रहा है तो जरूर बताना कि तुम्हारे यहाँ का फेमस मेला कौन सा है। किताबों के अलावा बताना, कुछ तो बताना। चैतोल, चैतोल कहाँ? तो चैतोल लगता है चंपावत में। एक बार जाने का मौका मिला, मैं बॉर्डर छू करके आया चंपावत का, क्योंकि मैं किसी काम से खटीमा गया था दोस्तों। चलो आ जाओ, आइए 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 इधर। पौंछी नामक आभूषण शरीर के किस अंग में पहना जाता है? पौंछी नामक आभूषण, ऐसा ऐसा कर लो, ऐसा कर लो, ऐसा कर लो, सोचो जरा, ऐसा ऐसा कर लो। पौंछी नामक कहां पहुंचा जाता था? तो हाथ में। कहां? हाथ में। उम्मीद है सब सही होगा और आवाज सही आ रही होगी, ठीक है। चलो।
ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं प्यारे बच्चों, प्यारे साथियों, जरा देखो क्वेश्चन का लेवल। और अब, अब तुम करने लग रहे हो क्वेश्चन, हिम्मत रखो, नए क्वेश्चनों को देखो, पढ़ो, खुद को टेस्ट करो, ऐसे ही खाली मत बैठे रहो। कट ऑफ आसमान छू रही है, लेकिन वो कट ऑफ अलग-अलग हिसाब से है। कम पोस्ट आई है, उसमें लोग अच्छे हैं, अच्छी पोस्ट हैं, अच्छी पोस्टों के लिए फाइट कर रहे हैं, ऐसा सोचो, ठीक है। चलो, राज्य सरकार द्वारा राज्य फिल्म नीति किस वर्ष लागू की गई? बच्चा बच्चे को मालूम, 2015 is the right right answer. आगे आ जाओ, त्रुटिपूर्ण युग्म का चयन कीजिए। किसका कीजिए? त्रुटिपूर्ण। त्रुटिपूर्ण मतलब जो गलत है। उत्तराखंड के स्थलबद्ध, ये स्थल, अच्छा ये वाला जो शब्द है ना, ये होना चाहिए स्थल। स्थल मतलब लैंड लॉक्ड, जमीन से जुड़। इतना खुद को भी आना चाहिए तुमको। स्थलबद्ध जिलों की संख्या कितनी है बच्चों? 4 है। बात सही क्या? बोलो सर सही। हिमाचल से, हिमाचल से सीमा बनाने वाले जिलों की संख्या कितनी? 3 है क्या? अच्छा, सर्वाधिक अंतर्राष्ट्रीय सीमा वाला जिला पिथौरागढ़ है क्या? उत्तराखंड से सीमा बनाने वाले यूपी के 7 जिले हैं। ये बात सही, ये बात सही। जो ये वाली बात है ना कि हिमाचल, बाबू हिमाचल के साथ हमारे 2 जिले लगते हैं, देहरादून और देहरादून और उत्तरकाशी। Got it. चलो आगे आओ, फटाफट पहुंचेंगे। उत्तराखंड का पहला समाचार पत्र था, उत्तराखंड का पहला समाचार। जितने लोग समय विनोद कर रहे हैं इसका मतलब तुमने अभी पढ़ा है लेकिन सही से नहीं पढ़ा, सही से नहीं पढ़ा। जो पहला था वो था द हिल्स। कौन सा था? द हिल्स था। आपका होमवर्क क्या है? आपने बताना है कि द हिल्स, आपने क्या करना है, आपने बताना है कि ये किस वर्ष आया, किस वर्ष प्रकाशित हुआ। मेरी बात समझ रहे हो? किस वर्ष आया, किस वर्ष, वर्ष बताना है एक इसका। समय विनोद का भी क्या बताओ, वर्ष बताओ, कब आया भाई बताओ जरा फटाफट। और क्या लिखोगे इसे? इसे लिखोगे एच डब्ल्यू, होम से किया गया वर्क, होम वर्क। आ जाओ फटाफट, ठीक। चलो, उत्तराखंड उत्थान समिति, उत्तराखंड उत्थान समिति, अगर तुम्हें दिख रहा है कि ऊ दो बार है, उत्तराखंड उत्थान है, तो ऐसा ही कोई डिजिट होगा जिसमें दो बार दो नंबर होंगे, तो बस दे मारो 1988 कर दो, उत्थान को बना दो 88, 1988 is the right right answer. और सोबन सिंह जीना ने किया था। अगला देखो, उत्तराखंड सरकार ने राज्य में भड़की जंगल की आग मई 2024, कितना प्यारा सवाल, को बुझाने के लिए कौन सा अभियान चलाया गया, कौन सा अभियान चलाया गया, जरा ध्यान दें तो ज्यादा नहीं, आपको पता है सरकार ने अपनी पिरुल नीति लाई है, पढ़ लेना एग्जाम में काम आएगा। पिरुल लाओ पैसे पाओ अभियान, तो भैया पिरुल ही कर दो जमा, ठीक है। अब आपने क्या बताना है कि सर हम तो पहाड़ के लोग हैं, हमसे पूछो कितने रुपए केजी है, बताओ जरा कितने रुपए केजी है। अरे गब्बर बताओ जरा, गब्बर ने पूछा है कितने रुपए केजी है। चलो आओ, हाल ही में, हाल ही में उत्तराखंड के पूर्व राज्यपाल अजीज कुरैशी का निधन हो गया। किसका निधन हो गया? अजीज कुरैशी साहब का निधन हो गया। अजीज कुरैशी उत्तराखंड के साथ साथ, उत्तराखंड के साथ साथ और किन राज्यों के राज्यपाल थे? अच्छा ये तो मेरा क्वेश्चन है, तुम्हें पता है क्या उत्तराखंड के पहले राज्यपाल?
बोलो बोलो, उत्तराखंड के पहले राज्यपाल। अगर तुम्हें पहले राज्यपाल पता है तो तुमने बताना है क्या, क्योंकि ये तो पता होता है सबको। सुरजीत सिंह बरनाला ऐसे ऐसे बोल रहे होते हो, पहला मुख्यमंत्री नित्यानंद स्वामी ऐसे भी बोल रहे होते हो, वो सब ठीक है। तुम्हें बताना है अजीज कुरैशी कौन से नंबर, कौन से नंबर के राज्यपाल थे उत्तराखंड के, ये बताना है, क्योंकि उनका निधन हो गया, तुम्हें पता होना चाहिए। अब आओ आंसर, तो देखो आंसर की बात करें तो Uttar Pradesh and Manipur is the very very important. Why हमने क्यों ये क्वेश्चन रखा है, तो देखना ध्यान से समझना कि मणिपुर भी इस समय पर क्या था, हिंसा था, न्यूज में था, न्यूज में रहा है। मणिपुर के बारे में कुछ और भी पढ़ लो, पढ़ लो। चलो आओ आगे 39 और अगला क्वेश्चन है 40, क्वेश्चन नंबर 40 क्या बोल रहा है, तो जरा 40 की तरफ हम देखते हैं कि क्या हमारे अभी सारे क्वेश्चन कंप्लीट हो गए लगभग। हाँ, 40वां क्वेश्चन जो कह रहा है भाई, वो कह रहा है हाल ही में चर्चा में रहा मोनाल ट्रैक किस जिले में अवस्थित है। मोनाल ट्रैक किस जिले में स्थित है, तो यह हर्षिल उत्तरकाशी में स्थित है। हर्षिल उत्तरकाशी में स्थित है। मोनाल ट्रैक किस जिले में स्थित है, ठीक है। तो उम्मीद है आपको ये अब तक के 40 क्वेश्चन उत्तराखंड के पसंद आए होंगे। अब हम प्रवेश करने जा रहे हैं अपनी मातृभाषा, ऐसा समझ लीजिए, बस तो गढ़वाली भी है पर मातृभाषा हिंदी और हमारी राजभाषा ऑफिशियल लैंग्वेज हिंदी पर। तो हिंदी को जानना सबका अधिकार है और जानना भी चाहिए। तो हिंदी भाषा के उद्भव और विकास का, तो हिंदी भाषा का उद्भव आपने बताना है और कुछ नहीं, सीधा सीधा दिख रहा है कि संस्कृत, पाली, प्राकृत, अपभ्रंश और खड़ी बोली is the right right answer. तो भैया ये हो गया आपका पहला आंसर जो हिंदी का है। चलो आगे आते हैं फटाफट थोड़ा। निम्नलिखित में से असत्य कथन का पहचान करना है। कौन से कथन का? असत्य का। व्यंजन वर्गों का, इसका देख लेते हैं, सभी विसर्ग सघोष हैं, ये आंसर होगा डी, ठीक है। देखो मैंने पढ़ के रखा है क्योंकि मैंने ही तो बनाया होगा पेपर सेट, ये नहीं बनाया, ये दूसरों ने बनाया, तो मैं जल्दी आंसर कर रहा हूं, आप वीडियो को रोक लेना अगर ज्यादा आंसर तेजी से लगे फटाफट, ठीक है, क्योंकि जीएस में बहुत कुछ अभी बताना है भाई। शुद्ध वर्तनी का चयन कीजिए, जाज वाल्यमान, B is the right right answer, ठीक। चलो आगे, संग्रहालय का सही संधि विच्छेद करो, तो संधि विच्छेद is very very important topic. एक सवाल रहता है संग्रहालय, संग्रह धन, <coughs> संग्रह धन आलय, ये तो बिल्कुल भी नहीं हो सकता, आलय होता नहीं है कोई शब्द, ठीक है, इस तरीके से भी क्वेश्चन किया जाता है। अगला है बद उपसर्ग किस शब्द से बना है, जरा देखो, जो बच्चा कर पाए मुझे बताना, तमीज से समझना इस क्वेश्चन को। अगर मैं तुम्हें ये बताऊं कि बद उपसर्ग किस शब्द से में है, तो बदस्तूर, बदमाश, बदौलत। देखो आपको बदस्तूर बा है, बदमाश, बदमाश, बद और माश अलग शब्द नहीं हो सकते, एक ही शब्द है, है ना, रूढ़ शब्द कह सकते हो, अलग नहीं होंगे। बदौलत है ना, बदौलत, बदौलत, ये तो एक साथ ही होगा भाई, इसमें तो कुछ मुझे देखना है, ब धन दौलत, दौलत ये हो सकता है बा, लेकिन बद, बद पूछा है, बद, तो बद इसमें से किसी में भी नहीं है। आगे आओ, ऋण मुक्त, ऋण मुक्त में कौन सा समास है, तो मुक्त होने की बात हो रही है और मुक्त होना है एक तरफा, एक बार मुक्त हो गए तो हो गए। तो भैया यहां पर है अपादान, जो चीज अलग हो गई हो गई, पेड़ से पत्ता गिरा वाला अपादान तत्पुरुष तुम्हें याद रखना है। आ जाओ, शिखी का पर्यायवाची है, शिखी का पर्यायवाची है शिखायुक्त, केकी और अनिलाशी। A is the right right answer.
है ना, नहीं नहीं शिखा के की अनिलाशी नहीं होगा, इसका होगा मयूर, माफ करना दोस्तों, माफ करना, गलती हो गया था। इसका आंसर जो होगा, इसका आंसर जो होगा वो होगा बी, ठीक है, मयूर, इसका आंसर होगा मयूर, अहिरूपु और नीलकंठ, ठीक है, तो बी है इसका आंसर, ये थोड़ा सा ध्यान रखेंगे आप। आगे आते हैं, अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, आराम से समझना। लंबी योग साधना से उसका ओजस्वी, ओजस्वी चेहरा देखते ही बनता था। रेखांकित शब्द कौन सा है रेखांकित शब्द? ओजस्वी, ठीक है, का विलोम बताइए। तो देखो विलोम पूछा है लेकिन इतना लंबा लिख करके, ठीक, तो ओजस्वी का विलोम कांतिहीन होता है, ओज जिसमें तेज चमक रहा हो, और यहां पर क्या है कांतिहीन। आ रही है क्या मेरी बात समझ में, है ना? प्यार से पढ़ना बच्चों पेपर को, कोई जल्दी ज्यादा तेजी से नहीं। 49 निम्न प्रश्न में एक वाक्य दिया गया है जिसका एक भाग रेखांकित है और उस भाग का सही अर्थ नीचे दिए गए चार विकल्पों में से चुनना है। एक भाग कौन सा वाला? अच्छा वो था ये कलेजा पसीज गया है, ये रेखांकित है। कौन सा रेखांकित है? ये कलेजा पसीज गया है, इस मुहावरे का अर्थ बताना है। तो देखो कलेजा पसीज गया, उस चीज को देख करके आय हाय क्या हो गया भाई, तो दिल बैठ जाना, हालत खराब होना, गर्मी लगना। जितने बच्चों को ये लगता है गलत है, जितने बच्चों को लगता है ये गलत है, जितने बच्चों को लगता है ये गलत है, सही आंसर क्या है? दिल बैठ जाने से भी कई ज्यादा बड़ा आंसर जो सही है वो है दया उत्पन्न होना। अचानक से कि यार मेरा तो उसको देख के कलेजा पसीज गया यार, दया आ गई उसकी हालत पे और मैंने उसको कुछ दे दिया। इस तरीके से इस क्वेश्चन को देखा जाए। आगे आओ, 50 पे आते हैं, निम्न में से किस समूह में सभी शब्द तत्सम है? सभी शब्द तत्सम है, तो तत्सम है, 50 क्वेश्चन है, इसका है ए आंसर, शर्करा, पवन, ज्येष्ठ, अग्नि, ठीक है, ये कर लेना। चलो आओ, शब्दावली का खेल है। अंक शब्द <clears throat> अंक शब्द के <clears throat> अंक शब्द के अनेकार्थी शब्द समूह का चयन कीजिए, तो क्या हो सकता है? अंग, गोदी संख्या, गोद संख्या, अध्याय। गोद संख्या और अध्याय 51 का बी, 51 का B is the right right answer. चलिए आगे, तो भैया आगे देखेंगे और ये समझना कि एक एक क्वेश्चन, एक एक क्वेश्चन बड़ा काम का है, कॉन्सेप्ट भी क्लियर करेगा, रिवीजन भी करेगा, एकदम हैवी डोज पेपर है, प्यार से करना। आबकारी पेपर के लिए टाइम मिल गया, मौका मत जाने देना। गांधी को राष्ट्रपिता कहा गया है, वाक्य में रेखांकित संज्ञा किस रूप में परिवर्तित हो रही है? ध्यान से सुनो, गांधी को राष्ट्रपिता कहा गया है, रेखांकित, रेखांकित शब्द है, रेखांकित शब्द दिख रहा है, तो भैया इसे किस संज्ञा रूप में परिवर्तित, संज्ञा का रूप पता है तुम्हें, बच्चे बच्चे को जातिवाचक, भाववाचक, ये वाचक, वो वाचक, सब वाचक पता होते हैं। यहां देखो राष्ट्रपिता के बारे में पूछा गया है, राष्ट्रपिता वैसे तो कैसी एक संज्ञा है, तो बस इसी को समझना है। देखो वैसे तो राष्ट्रपिता जातिवाचक है, क्योंकि राष्ट्रपिता तो किसी भी राष्ट्र का हो सकता है, नेपाल का हो सकता है, अफ्रीका का हो सकता है, यूरोप में किसी देश का राष्ट्रपिता, राष्ट्रपिता ने फादर ऑफ नेशन कहीं का भी हो सकता है, तो ये एक जातिवाचक बताता है। लेकिन यहां पर पर्टिकुलर किसके लिए बोला गया है? गांधी के लिए बोला गया है, तो ये क्या हो जाएगा? जातिवाचक से व्यक्तिवाचक हो जाएगा। आगे आते हैं, निम्नलिखित युग्मों में से एक लिंग की दृष्टि से शुद्ध है, लिंग की दृष्टि से शुद्ध पूछा है, ठीक है। सम्राट का सम्राटनी, भैया तुम उपनिवेशवाद में रहे हो, जीवन तुम्हारा वहां है, आधुनिक काल में तुमने जिया है, तो सम्राट का सम्राज्ञी होगा, सीधा है। वीरांगना, वीरांगना नहीं, वीर का वीरांगना होगा। गोप का गोपिनी नहीं होता, राधा, राधा नाम इतने बार जपते हो, गोप गोपी, गोप गोपी। Sulochan, Sulochana is the right right answer, D is the right. आगे आते हैं दोस्तों, चोर ने धन के लिए धारदार हथियार से व्यवसायी की गर्दन धड़ से अलग कर दी, इस वाक्य में किस कारक का प्रयोग नहीं हुआ है? तो जब इसको पढ़ोगे तो आप पाओगे कि अपादान का है, करण का है, संबंध का है। जैसे कैसे, गर्दन धड़ से अलग कर दी, तो जो ये वाला है जो अलग हो गया अब जुड़ नहीं सकता, अपादान है दोस्तों। चोर ने धन के लिए तो संबंध भी मिल जाएगा, के लिए का लिए वाला, करण भी मिल जाएगा, ठीक है, ने ना ये सब मिल जाएगा, तो ज्यादा घबराने की नहीं है। मैं पर अधिकरण कैसे करते हैं, मैं या पर होना चाहिए, तो वो नहीं है, ऐसा सम-, समझना है, ध्यान से पढ़ना है। समुद्री सांप में घातक परंतु कीमती जहर पाया जाता है, इस वाक्य में कितने विशेष और विशेषण हैं? तो यार ज्यादा तो अब क्या बोलूं मैं, विशेष कितने हैं, तो सांप की बात हो रही है और जहर की बात हो रही है, समुद्री सांप, ठीक है, और कीमती जहर, तो इसकी बात हो रही है, तो दो तो विशेष्य हो गए और तीन विशेषण हो गए, ये इसका आंसर है। बाद में एक्सप्लेन कर देंगे आराम से, क्लास में हम करते ही हैं, ऑफलाइन टेस्ट भी करते हैं, प्रैक्टिस सेट भी पेड भी देते हैं, आंसर की भी पेड है, ले सकते हो, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। telegram channel ज्वाइन करो, पूरा अभी वीडियो के लास्ट में पूरी डिटेल देकर के जाऊंगा। क्वेश्चन नंबर 56, शुद्ध वाक्य का चयन कीजिए। कैसा शुद्ध वाक्य बताओ? मेरी पांच बहनें और एक भाई है, मेरी पांच बहनें और एक भाई है, मेरा एक भाई और पांच बहनें हैं, मेरी एक भाई और पांच बहनें हैं। भैया इन्हीं का परिवार जनसंख्या बढ़ा रहा है देश में, इन्हीं का परिवार बढ़ा रहा है भाई। किसके बारे में लिख दी ये बात? ये जिसके बारे में लिखी भाई वही बढ़ा रहा है जनसंख्या, इतनी जनसंख्या नहीं बढ़ानी भाई, संसाधनों का क्या होगा? देश के बारे में सोचो, पॉपुलेशन कंट्रोल करना है, सोचो। चलो आ जाओ, मेरा एक भाई, मेरा एक भाई और पांच बहनें हैं, is the right right answer, got it. चलिए आगे, कामायनी के रचनाकार कौन है? तो बिल्कुल एकदम क्वेश्चन तो दमदार बनाया, लेकिन ऑप्शन इसके बिल्कुल एकदम बिल्कुल एकदम ऐसे दे दिए, मजेदार दे दिए। और क्या चाहिए तुम्हें, तुम्हारा दिन बन गया। कामायनी को उठाओ, जयशंकर के प्रसाद पर रख दो और बात हो गई खत्म। आगे देखो, बस स्टैंड के पास, बस स्टैंड के पास क्या क्वेश्चन है, फ्रेम देखना। बस स्टैंड के पास आवारा लड़कों के व्यवहार को बताते हुए तथा उनके खिलाफ छेड़खानी के विरुद्ध एफआईआर दर्ज करवाने के लिए किसे आवेदन पत्र लिखेंगे? सवाल बड़ा है पर हुआ कुछ नहीं, ध्यान से पढ़ना। बस स्टैंड के पास आवारा लड़कों, जरा लड़कियों ध्यान देना, क्या पता तुम्हें कभी लिखानी पड़ जाए। पर मैं एग्जामिनर से जिसने क्वेश्चन बनाया है उन सर से मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि सर बस स्टैंड के पास आवारा लड़का, इसको शब्दों को बदल करके लड़का की जगह कुछ कर दो, है ना, तो मजा भी आ जाए, कुछ नया जमाना है भैया, कोई भी किसी को छेड़ सकता है, ऐसा क्या है। तो थाना अध्यक्ष महोदय, लेकिन देखो सामाजिक प्रवृत्ति है कि लड़के छेड़ते हैं, तो ऐसा नहीं करना है। थाना अध्यक्ष महोदय को आप ऐसा करेंगे, बाकी सब फर्जी है, कुछ और इसमें आंसर नहीं होगा। तो 58 है ना, एक बार मैं देख लूं, बस स्टैंड अधिकारी का कोई लेना देना इसमें नहीं है, थाना अध्यक्ष महोदय को ही आप रिक्वेस्ट देंगे, ठीक है। बस से संबंधित समस्या होती तो बस स्टैंड अधिकारी को देते।
ओके चलो सांस रोकने वाला क्वेश्चन आ गया है। गढ़वाल के कुमाऊं के लोगों ध्यान दो, जिब्या मां रस जिब्या मां विष। अरे बाप रे, बस यही तो देखना था, ना जुबान का अच्छा ना हृदय का अच्छा, ऐसा कुछ इसका आंसर लग रहा है। डी 59, एक बार कंफर्म कर लें क्या, है ना, 59, नहीं नहीं, जीभ में ही रस जीभ में ही विष, इसमें करते हैं। A is the right answer, ठीक है। तो देखो ये जो हमारा जो सांस्कृतिक कल्चर है, संस्कृति कल्चर है, उसमें इस तरह के कई सारे जो मुहावरे हैं वो आ रहे हैं, तो उनको हमें देखना है। अपनी भाषा लोक संस्कृति को बढ़ाने के लिए आयोग ऐसा कर रहा है। ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, सिंह पवाना मुहावरे का अर्थ क्या होगा? चलने के लिए तैयार रहना, मित्रता के लिए, लड़ाई के लिए तैयार रहना। C is the right right answer, ज्यादा टेंशन नहीं लेनी। आगे आओ 61, अब शुरू हो गया है जीएस का खेला, तो खेला होबे, बी रेडी और आराम से करना, नोट करना अगर कोई नया क्वेश्चन लगे, वैसे नया नहीं है पुरानी है, लेकिन बस अलग से सेट किए गए हैं। 61 कह रहा है पीढ़ी के कंप्यूटर, किस पीढ़ी के कंप्यूटर माइक्रो प्रोसेसर तकनीक का प्रयोग करते थे? तो देखो पीढ़ियों से सवाल आते हैं। बचपन प्राचीन काल से पढ़ रहे हो, IC chip, IC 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 पढ़ रहे हो, थर्ड जनरेशन क्लियर, लेकिन यहां वो नहीं पूछा, माइक्रो प्रोसेसर पूछा। तो चौथी, तो चौथी जो जनरेशन थी उसमें माइक्रो प्रोसेसर यूज किए गए। और ये क्या बात समझ में, माइक्रो प्रोसेसर यूज किए गए। आगे <coughs> आगे आते हैं, उन्नत तकनीकें, उन्नत तकनीकें जैसे कि कृत्रिम बुद्धिमत्ता, that means artificial intelligence, quantum computing आदि मुख्य रूप से किस पीढ़ी के कंप्यूटर के लिए थी? तो दोनों ही क्वेश्चन रखें ताकि तुम एक बार उत्तराखंड में जो कंप्यूटर का सेक्शन है उसमें पीढ़ी वाला, जनरेशन वाला, स्टार्टिंग कंप्यूटर वाला वो तुम पढ़ लो। तो पांचवी पीढ़ी is the right right answer, कोई बड़ा क्वेश्चन ये नहीं है। तैयारी देखो, प्रैक्टिस सेट पढ़ो, प्रैक्टिस सेट करो, उसके बाद सोचो कि कैसे क्वेश्चन हो सकता है, क्या हमने टॉपिक पढ़ा है, क्या हमने नहीं पढ़ा है। आ जाओ जरा फटाफट, ठीक। देखो अब ये नेशनल इनकम का क्वेश्चन है, अगर तुमने पढ़ा है तो करना, नहीं पढ़ा है तो छोड़ देना। इसका आंसर ए और बी है। मैं तुम्हें बता दूं, देखो एनएनपी जो होती है ये होता है नेट नेशनल प्रोडक्ट। अब नेट नेशनल प्रोडक्ट, अब जीएनपी अगर हमें निकालना है तो हमें क्या करना है, तो हमें इस ग्रॉस से नेट में जाना है, नेट में शुद्ध। अगर हमें शुद्ध प्रोडक्ट चाहिए, शुद्ध आय चाहिए, शुद्ध आय चाहिए तो जो माइनस डेप्रीशिएशन होता है ना, घिसावट, उसको माइनस करना होता है। अगर एनएनपी की बात कर रहा हूं और अब दे रखा है जीडीपी, ठीक है, जीडीपी दे रखा है, तो देखो पहले तो ग्रॉस से आप नेट में जाओगे, अगर ग्रॉस से नेट में जाओगे तो यहां बताया ना, ग्रॉस से नेट में जाओगे तो माइनस डेप्रीशिएशन मतलब घिसावट तो करोगे करोगे। उसके बाद आप डोमेस्टिक से नेशनल में जाओगे, जब आप डोमेस्टिक से नेशनल में जाओगे तो आप net income from abroad, net income from abroad मतलब शुद्ध विदेशों से प्राप्त शुद्ध आय को क्या करोगे, ऐड करोगे, प्लस करोगे, प्लस प्लस डोमेस्टिक से, घर से कहां जा रहे हो आप, नेशनल में जा रहे हो। अब ये नेशनल का पूरा टॉपिक है, मैं क्लास में कराता हूं, समझाता भी हूं, तो कहीं कोई दिक्कत आती नहीं। आपने नहीं पढ़ा है तो बुरा मत मानना, दिल पे मत लेना। अगला क्वेश्चन करो, क्या है इसमें, आगे आओ। भूदान आंदोलन किसने प्रारंभ किया? Basic question, previous year question तुमने देखते ही मारा होगा। अब मेरा सवाल ध्यान देना, जो भी बच्चा पढ़ रहा है विनोबा भावे, जिसने भी सही आंसर किया, प्यारे साथी, प्यारे साथी, अपने सिलेक्शन को पक्का करना, मुहर लगाना, मुझे बताना, होमवर्क क्वेश्चन है कि कहां, कहां से किए हो बाबू, कहां से किए हो?
विनोबा भावे ने भू आधुन आंदोलन भारत के किस राज्य से स्टार्ट किया था, ये मेरा क्वेश्चन है। जरा फटाफट आंसर करेंगे। चलो आओ आगे। 65 देखिए, भारत के वर्तमान लोकपाल, भारत के वर्तमान लोकपाल, भारत के वर्तमान लोकपाल कौन है? करंट अफेयर का क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 65 है। अरविंद पनगड़िया, अरविंद पनगड़िया वित्त आयोग, याद आ रहा है क्या? वित्त आयोग, ठीक है। अरुण कुमार मिश्रा, अरुण कुमार मिश्रा एनजीटी की बात हो रही है, नहीं नहीं वो तो प्रकाश श्रीवास्तव है। ए के मिश्रा, ये नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन की बात हो रही है, ठीक है, ये एससी कमीशन की बात हो रही है। और एम के Khanwilkar, Khanwilkar is the right right answer, तो बी हो गया आंसर। चलो आ जाओ। निम्न में से कौन सा एक गलत युगम है? कौन सा एक गलत युगम है? गलत। हैप्पी, कितने हैप्पी? 126 में हैप्पी। कितनी फ्रीडम इंडेक्स? फ्रीडम इंडेक्स याद कर लेना, 2024 159, 24 में रिलीज हुआ है, 23 का है, 159। ग्लोबल पीस, शांति नहीं है भैया अपने पास, शांति इतनी नहीं है। शांति कितनी है? शांति 126 पे आनी है। जहां हैप्पी वहीं खुश, जहां हैप्पी वहीं खुश रहोगे तुम, ये याद रखना। चलो आ जाओ साथियों, जरा आगे देखते हैं। सागौन महत्वपूर्ण वनस्पति है। सागौन कैसी वनस्पति है? महत्वपूर्ण वनस्पति है। कहाँ की? पूर्वी पश्चिमी मालवा, ये सब। तो सागौन एक सदाबहार वन है, और सदाबहार वन कहाँ मिलेगा? सदाबहार कहाँ मिलेगा? पश्चिमी घाट पे। क्या मानते हो? चलो आओ आगे। <clears throat> अगर मैं देखूं इस मैच द फॉलोइंग को, पहले तुम ये मैच द फॉलोइंग देख लो, कूट एक को कूट दो से मिलाना है। मैं फटाफट यहां पर मिला दे रहा हूं, फिर तुम अपना मिलाते रहना। देखो अगर बात करें काली ब्लैक क्रांति, ये मुझे दिख रहा है पेट्रोलियम से होगा, पीली क्रांति तिलहन से होगा, और, और ग्रे क्रांति उर्वरक से होगा, ठीक है। तो ऑप्शन ऐसे होने चाहिए कि, कि एक का बी, मतलब एक का बी होना चाहिए, और दो का डी होना चाहिए, तीन का ए होना चाहिए, और चार का सी होना चाहिए। तो B D A C, B D A C, B D A C, B D A C पहला ही ऑप्शन है। चलो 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 आ जाओ, बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन देखो, वाह ये भी मैच द फॉलोइंग और बड़ा प्यारा। भिलाई, छत्तीसगढ़, बोकारो, ये सब मिलाना है, तो देखो ध्यान देना, दुर्गापुर, दुर्गापुर पश्चिम बंगाल, राउरकेला उड़ीसा, बोकारो झारखंड और भिलाई छत्तीसगढ़ ही होता है, ठीक है। भिलाई छत्तीसगढ़, कितनों की भलाई करी? 36 लोगों की। कितनों की भलाई करी? 36 लोगों की, है ना। तो बोरी, बोरी कहाँ रखी है? झाड़ में रखी है, ऐसे भी याद कर सकते हो। भिलाई ऐसे याद हो, वैसा आपने आप भी याद हो जाता है, कोई बड़ी चीज नहीं है। दुर्गापुर पश्चिम बंगाल में बड़ा फेमस है, दुर्गा पूजा पश्चिम बंगाल में होती है। राउरकेला, केला लेके उड़ी चील, ऐसे भी याद कर सकते हो, उड़ीसा, ठीक है, उड़ गया केला, ऐसे याद कर लेना। तो जो भी आंसर हो देख लेना। चलो आ जाओ। कच्छ की खाड़ी में स्थित कांडला, ये बहुत बार आता है, अलग अलग प्रकार से इस क्वेश्चन को रखा जाता है। कांडला जो बंदरगाह है, कांडला जो बंदरगाह है वो कहां से है? तो निर्यात प्रसंस्करण क्षेत्र के लिए 1965 में बनाया गया था, ठीक है।
तो इसको भैया एक्सपोर्ट करने के लिए बनाया गया था। आगे, भारत में जैव विविधता के तपस्थल हॉट स्पॉट, हॉट स्पॉट कहां पर है? हॉट स्पॉट जरा ये तुमने मुझे बताना है। देखो क्वेश्चन, क्वेश्चन देखो फटाफट, आंसर बड़ा क्लियर है। मैं तुम्हें बताऊं तो जब तुम इंडिया का मैप बनाते हो तो बस ये वाला पॉइंट और ये वाला पॉइंट याद रखोगे। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है पूर्वी हिमालय और पश्चिमी घाट। पूर्वी हिमालय और पश्चिमी घाट क्या है? जैव विविधता के हॉटस्पॉट है। छपते छपने वाला सवाल है और गलत भी बहुत ज्यादा होता है, माइंड करना मेरी बात को। आगे समझो, आगे आओ प्यार से। विश्व की सबसे लंबी प्रवाल भित्ति ग्रेट बैरियर रीफ कहां पाई जाती है? सबको पता, बच्चा बच्चा जानता है कि सर ऑस्ट्रेलिया में। तो प्यारे साथी आप पाठशाला का प्रैक्टिस सेट कर रहे हो, ऑस्ट्रेलिया में कहां, आंसर बताना है। तो मैंने कहा अगर ऑस्ट्रेलिया ये होता तो यहां पर ये ग्रेट बैरियर रीफ होती, मैप में देखना हो जाएगा। आगे आ जाओ, निम्न में से कौन सा एक युग्म सही है? निम्न में से कौन सा एक युग्म सही है पूछा है। क्या वीरभूमि लाल बहादुर शास्त्री को बोलते हैं, कर्मभूमि राजीव गांधी, महाप्रयाण घाट गुलजारी लाल नंदा या अभय घाट मोरारजी देसाई? तो मेरी बात समझना, वीरभूमि बोलते हैं राजीव गांधी को, ठीक है, वीरभूमि, विजय भूमि बोलते हैं लाल बहादुर शास्त्री को और वीरभूमि राजीव गांधी को, ठीक है। महाप्रयाण घाट गुलजारी लाल नंदा को नहीं, यहां बोलते हैं नारायण घाट। क्या बोलते हैं? नारायण घाट, ठीक है। महाप्रयाण घाट जो बोलते हैं वो बोलते हैं राजेंद्र प्रसाद को। किसको बोलते हैं? जो हमारे पहले राष्ट्रपति थे ना, उनको बोलते हैं। अभय घाट किसको? मोरारजी देसाई। तो यही सही स्टेटमेंट है। आगे आएंगे, निम्न में से कितने युगम सही हैं? कितने युगम सही हैं? किसान दिवस राइट है, पर्यटन दिवस आई था, ये भी राइट है, ये भी राइट है, चारों राइट हैं इसमें, आराम से क्वेश्चन करना, सभी चार राइट। आगे आ जाओ फटाफट। चलो, कितने युगम सही सुमेलित हैं? फिर से वही क्वेश्चन, कितने युगम सही सुमेलित है? दादा साहब फाल्के बच्चे बच्चे को पता है कि ए सुमेलित है, तो ए इसमें भी है, इसमें भी है, इसमें भी है, तो ये तो नहीं हो सकता। बोरलाग पुरस्कार शांति से क्या? नहीं भैया, ये तो कृषि के क्षेत्र में दिया जाता है, तो बी तो नहीं होना चाहिए, तो बी नहीं होना चाहिए, तो यही बाहर हो रहा है। अच्छा सही है। अर्जुन पुरस्कार 1981 नहीं नहीं, अर्जुन पुरस्कार 1961 मतलब डी बाहर, अगर डी बाहर तो ये भी बाहर, ये भी बाहर, तो बचा क्या? ए और सी, और सी क्या है? कलिंगा पुरस्कार विज्ञान, बिल्कुल सही, ये दोनों बिल्कुल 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 ठीक है। चलो आ जाओ फटाफट, अगला देखो, निम्न में से किस संस्था का मुख्यालय जिनेवा में नहीं है? जिनेवा में नहीं है, देखो रेड क्रॉस है, वे ये है, ये भी है, इंटरपोल कहाँ है? पेरिस में है सर। कहाँ पर है सर? पेरिस में है सर, पेरिस में, पेरिस में है, ठीक है। थोड़ा जल्दी करते हैं, लेकिन फिर भी देखो पेपर लंबा है, लेंदी है हमारी नज़र में, तो आपको कैसा लगा ये भी बताना दोस्तों। चलो इसके रीजनिंग के सवाल आ गए, मैं फटाफट थोड़ा जल्दी फटाफट बताता हूं, आप निकाल लेना। रीजनिंग वाले सर आराम से करवा सकते हैं, सॉल्व भी करवा सकते हैं, कहीं कोई समस्या नहीं है। रीजनिंग पढ़ा रखी है यूट्यूब चैनल पे, एक बार देखो, तुम्हें मजा ना आ जाए जो मर्जी कह देना। बेहतरीन रीजनिंग भैया, एसएससी वालों को पढ़ाने वाले टीचरों ने तुम्हें रीजनिंग पढ़ाई है, तुम्हें मैथ्स पढ़ाई, एकदम कमाल ढाया है वहां पर। आंसर इज द सोमवार हो जाएगा। आगे आते हैं, अगर यहां पर देखेंगे तो जब पढ़ोगे एक लड़के की ओर इशारा करते हुए वीना ने कहा वह मेरे दादाजी के इकलौते पुत्र का, का पुत्र का पुत्र का पुत्र लगता है, ठीक है, तो भाई इज द राइट आंसर. आगे देखो, सॉल्व कर लेना तुम लोग, ठीक है। यहां देखोगे तो यहां कुछ नहीं है भैया, ये देखोगे तो ड्यू फन हाई स्कूल, ये क्या है? ट्रिक है। ट्रिक कैसे? अगर तुम इन दोनों को जोड़ोगे, W को D के साथ जोड़ोगे तो 27 योग होगा, U को F के साथ जोड़ोगे 27 होगा, 8 को 19 के साथ जोड़ोगे 27 होगा, तो इन दोनों का भी योग क्या आना चाहिए? 27। तो 13 को 14 के साथ जोड़ोगे 27 आएगा, 11 को P के साथ मतलब 16 को 11 के साथ जोड़ोगे 27 आएगा, इंडियन रेलवे को जोड़ोगे, I को R के साथ जोड़ोगे तो 27 आएगा। तो NPR is the right answer. आपको ये क्या कमाल है। तो रीजनिंग की क्लास हमारे चैनल पर पड़ी है, देखो तभी आएगा। आगे देखो ये क्वेश्चन है, हाँ हाँ इसको भी बना लेना, बन जाएगा आराम से, इसमें कुछ हो नहीं रहा है। अगर तुम देखो तो इस बी को यहां सी लिख दिया गया, इस ई को यहां पर एफ लिख दिया गया, ए को बी लिख दिया गया, यू को वी लिख दिया गया, ऐसे ऐसे करके लिखा गया है। इस आधार पर लिखोगे तो पी को क्या लिखना चाहिए, क्यू लिखना चाहिए, यहां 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 सब जगह मिलेगा, इसका आंसर बी होगा, करोगे हो जाएगा। ठीक है, आ जाओ। एक वर्ग में नीरज का स्थान, देखो ये जो वर्ग है ना, ये बेसिकली क्या होना चाहिए, पंक्ति। क्या होना चाहिए, पंक्ति। एक पंक्ति में नीरज का स्थान ऊपर से दसवां तथा नीचे से पंद्रहवां है। वर्ग, वर्ग नहीं, इसको कर लो पंक्ति, इसको कर लो पंक्ति में कुल कितने सदस्य हैं, तो देखो दसवां है इधर से और पंद्रहवां है इधर से, एक ही व्यक्ति है, पच्चीस होना चाहिए, माइनस वन करोगे चौबीस is the right right answer. आगे आएंगे, यहां पर देखेंगे त्रिभुजों की संख्या कितनी है, तो मेरे भाई सात है। त्रिभुजों की संख्या कितनी है, सात है। ठीक है, गिनना हो जाएगा। इसमें आकृति देखोगे, फोल्ड करके कागज को जब मोड़ोगे, देखोगे, खोलोगे कैसा आएगा, तो वो बी आकृति जैसा आएगा, करके देखना। ये सिलेबस का पार्ट है। गलत युग्म का विकल्प का चयन करना है। लोकसभा के चुनाव हो रहे हैं, लोकसभा पे बहुत सारे सवाल बनेंगे, ध्यान देना। तमिलनाडु पे ना थर्टी नाइन है, राजस्थान में छब्बीस है, क्या मध्य प्रदेश, ये सब देखोगे तो राजस्थान में छब्बीस नहीं है बल्कि कितनी है, ठीक है, ध्यान देना। चलो आगे आ जाओ। ओ भैया बड़ा सवाल, आराम से देखो, रोक लो जरा। ये मैंने स्पेशल सवाल दिया है, निम्न में से कौन सा कथन अनुच्छेद बीस आर्टिकल ट्वेंटी, मेरी बात ध्यान देना, बच्चा बच्चा, पूरा बच्चा बच्चा, हर बच्चा बच्चा, प्यारे साथियों, कॉन्स्टिट्यूशन में आर्टिकल ट्वेंटी, ट्वेंटी टू, ट्वेंटी नाइन एंड थर्टी पर कंफ्यूज होता है। क्या होता है? कंफ्यूज। तो कंफ्यूज को फ्यूज ना करो बल्कि ऑन करो, और ऑन कैसे करो, बीस, बाईस, इक्कीस, उनतीस और तीस को पढ़ डालो। तो बीस किसकी बात करता है? बीस बात करता है जब आप अपराध करते हो तो अपराध के साथ कैसा व्यवहार होगा, मतलब अपराध करते हो तो क्या अपराध के लिए क्या सजा है, एक बार है, दो बार, इस तरह की बात करता है। बाईस क्या बात करता है? तो बाईस बात करता है कि जब आपको जेल सजा दी जाए, अभियुक्त की बात करता है बाईस। ऐसे समझना आसान होगा। अभियुक्त कौन होता है? जिसको पकड़ा तो गया है पर पता नहीं किसने अपराध किया है। इस आधार पर यह सवाल होगा, तो मेरी बात समझना, संदर्भ में सही नहीं है। किसी भी एक व्यक्ति को एक अपराध के लिए सिर्फ एक बार सजा मिलेगी, यह भी इसमें लिखा है। अपराध करने के समय जो कानून है उसी के तहत सजा मिलेगी, कि पहले और बाद में बनने वाले कानून के तहत नहीं, ठीक है।
तहत नहीं, ठीक। यह है, किसी भी व्यक्ति को स्वयं के विरुद्ध न्यायालय में गवाही देने के लिए बाध्य नहीं किया जाएगा। यह है, व्यक्ति को हिरासत में लेने का कारण बताना होगा। तो जब हिरासत की बात आएगी तो क्या लगेगा? 22 लगेगा हिरासत में, ठीक है। उससे पहले सारे कंटेंट जो है वो तीनों के तीन 20 के हैं, ये आप याद रखोगे। आगे आ जाओ, माउंट एवरेस्ट शिखर पर चढ़ने वाली पहली महिला थी। फटाफट क्वेश्चन कर डालो। अब जैसे ही तुमने क्वेश्चन करा होगा तो कई लोग सही कर लेंगे, कई लोग गलत कर लेंगे। ध्यान से करना जब कर रहे हो। जिसने भी बछेंद्री पाल मिला है वो बिल्कुल भी सही नहीं है, क्योंकि भैया आंसर है जुको तबई, ठीक है। बछेंद्री पाल, देखो बछेंद्री पाल भारत के संदर्भ में है, लेकिन यहां पर माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली पहली महिला पूछा है, तो सही आंसर करो जुको तबई, जुको तबई तेंजिंग नोर्गे। बस यही तुमने बताना है कि किस वर्ष, किस वर्ष। तुम बोलोगे इतने सवाल क्यों पूछते हो, क्योंकि साथियों तुम्हें जागना है, तुम्हें जागना है, तुम्हें सोना नहीं है, तुम्हें पढ़ने के लिए जागना है, याद रखो, तभी तो लाल कोठी पहुंचोगे। चलो आ जाओ आगे। भारत में निम्न में से किस तटीय प्रदेश में उत्तर पूर्वी मानसून से वर्षा होती है? उत्तर पूर्वी मानसून से वर्षा होती है, क्या होता है उत्तर पूर्वी मानसून सर, ये क्या बात कर रहे हो? ये वाला मानसून होता है दक्षिण पश्चिम, ठीक है, ये वाला मानसून कौन सा? दक्षिण पश्चिम। जब यही मानसून वापस आने लगता है तो इसी मानसून को क्या बोलते हैं? इसी मानसून को बोलते हैं उत्तर पूर्वी मानसून, ठीक है। कहां की बात हो रही है, किस तटीय प्रदेश में उत्तर प्रदेश, मतलब लौटता हुआ मानसून से बारिश होती है, तो कोरोमंडल तट। वाई सर वाई, क्योंकि प्यारे साथी कोरोमंडल तट कहां पड़ता है? तो तमिलनाडु में पड़ता है। आ रही है क्या आंसर? तो 87 का C is the right right answer. अगले क्वेश्चन पे आते हैं। बांग्लादेश की सीमा से लगे भारत के राज्य हैं। बांग्लादेश की, मेरे प्यारे साथी, अब तुम्हें भले तुम्हें यह याद ना हो कि बांग्लादेश से कौन-कौन राज्य लगता हो, तो ये सोच लो कि कौन सा राज्य नहीं लगेगा। अगर तुम, अगर तुम नॉर्थ ईस्ट स्टेट को समझने की कोशिश करोगे थोड़ा-थोड़ा तो तुम्हें वहां पर समझ आएगा सही से। नॉर्थ ईस्ट स्टेट को मेरी बात समझना गौर से। क्या नागालैंड, नागालैंड अरे बांग्लादेश के पास पहुंच पाएगा क्या? नहीं पहुंच पाएगा, तो नागालैंड बाहर। अगर नागालैंड यहां बाहर तो मेरे प्यारे साथी नागालैंड, नागालैंड, नागालैंड यहां बाहर, और नागालैंड यहां भी बाहर। तो जब आंसर क्या बचा? यही तो बचा, मेघालय, असम, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा। अब कोई मंत्र फूको, आंसर हो गया, बात हो गई समाप्त। आगे आते हैं और मजे लेते हैं, आगे समझेंगे। सूची एक को सूची दो से मिलाइए। ओ माय गॉड, ये बड़ा ही खतरनाक क्वेश्चन है, जरा ध्यान से समझना है। सबसे हार्डेस्ट सवाल था लेकिन आसानी से हो जाएगा। देखो, सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना कब हुई? 1773 में, सबको पता है, अधिनियमों से सवाल है। थोड़ा ऊपर करें क्या, थोड़ा बड़ा हो गया क्वेश्चन लेकिन आराम से समझेंगे। चलो सुमेल करना है, इसको भी ऊपर कर लेते हैं और, और आराम से पढ़ना, आराम से पढ़ना, आराम से पढ़ना, बस सही है। चलो तो भैया एक दो तीन और चार होते हैं, तो यहां पर दो का हमें पता चला है कि दो का क्या है, ए, दो का ए है। इंग्लिश मिशनरियों, ये दिख रहा है, इंग्लिश मिशनरियों को भारत, भारत में कार्य करने की अनुमति, ये तो तेरह ही है, अठारह सौ तेरह। इंग्लिश मिशनरियों को भारत में आने की अनुमति कब मिली? तेरह। ऐसे मान लो कि तेरह मिशनरियों को बोला कि भारत आने का, चार्टर अधिनियम अठारह सौ तेरह।
तो ये हो गया तीन का सी कर देंगे, बस हो गया काम खत्म। नियंत्रण परिषद परिषद, नियंत्रण परिषद क्या है? तो देखो तुमने क्या पढ़ा होगा, बोर्ड ऑफ कंट्रोल। क्या पढ़ा होगा? बोर्ड ऑफ कंट्रोल पढ़ा होगा। और बोर्ड ऑफ कंट्रोल स्टैब्लिश हुआ यहां सत्रह सौ चौरासी में। लेकिन अगर बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की बात होती तो वो यहां जाता, याद रखना। कंट्रोल आ गया सत्रह सौ चौरासी, इसका मतलब ए का बी होगा, तो बी ए सी और डी का डी होगा, फिर ये होगा आंसर। तो B A C D, B A C D, B A C D, B A B A C D और सी डी, ये हो गया आंसर। ठीक है, आराम से देखना इस क्वेश्चन को, पीडीएफ में देख लेना, टेलीग्राम से डाउनलोड करना, आगे देखना। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद अल्पसंख्यकों को अपनी मनपसंद शिक्षण संस्थाओं को स्थापित एवं संचालित करने का अधिकार देता है? तो मेरी बात समझना, घबराना नहीं प्यारे साथी। अगर मैं तुमसे सवाल पूछ रहा हूं तो बस तुम्हें मैं ये बता दूं कि प्लीज आज ट्वेंटी नाइन थर्टी देख लो तो बस मजा आ जाएगा और तुम्हारा काम बन जाएगा। सिलेक्शन के तो तुम नजदीक ही बैठे हो। अच्छा, इस तरह का telegram channel पर आपको लिंक मिलेगा। आप हमारी डेली क्विज के लिए जो कि दस बजे होती है, इस चैनल को फॉलो करें टेलीग्राम को, और आ करके ताबड़तोड़ क्विज करें, प्रैक्टिस वहां भी हो जाएगी और free practice set, free PDF वहां मिलेगा एकदम फ्री। तुम्हारे से हमें क्या चाहिए, लाइक करो, सब्सक्राइब करो और क्या करोगे। आगे देखो, निम्न में से कौन मुद्रास्फीति से सर्वाधिक लाभ पाता है? यह बिल्कुल एक समझने वाली बात है, मुद्रास्फीति से सर्वाधिक लाभ पाता है। आप सोचोगे यार सर कैसे इसका आंसर दे रहे हो। देखो भैया, मुद्रास्फीति को समझने पड़ता है। अब किसी ने किसी ने दो हज़ार सोलह मान लो, दो हज़ार सोलह और दो हज़ार चौबीस ऐसे मान लो, किसी ने आपसे दो हज़ार सोलह बिना किसी गारंटी के लोन ले, मतलब पैसा लिया, सौ रुपए मांगा उसने आपसे, और दो हज़ार चौबीस में उसने आपको सौ रुपए लौटाया। तो दो हज़ार सोलह में जिसने सौ रुपए लिया था, सौ रुपए लिया था, वो तो क्या हुआ, उसने उधार लिया आपसे, वो ऋणी हुआ, और उसने दो हज़ार चौबीस में आपको वो पैसा सौ रुपए लौटा दिया। जब उसने सौ रुपए उस समय खर्च किया होगा तो उसे ज्यादा सामान मिला होगा ना किसी भी मुकाबले में। दो हज़ार चौबीस में महंगाई ज्यादा है, थोड़ा कम सामान मिला होगा। अगर आपको यह समझ नहीं आ रही तो आप थोड़ा दस साल पंद्रह साल का समझ लो, एक साल में भी समझ सकते हो। मुद्रास्फीति के दौर में ऋणी को फायदा होता है, लाभ, साहूकार जो उधार देता है उसको नुकसान होता है मुद्रास्फीति में। आ रही है क्या बात समझ में? स्थायी जो स्थायी जो जिनके पास पैसा पैसा आता है उनको भी नुकसान होता है। यह मुद्रास्फीति का गुण है। बाकी पूरी पढ़ाई करो तब समझ आएगा, क्लासेस पढ़नी जरूरी है। आगे आ जाओ, इस क्वेश्चन को देखोगे प्यारे साथियों, ये हैं कुछ अधिनियम, ये हैं कुछ अधिनियम, ठीक, ये है कुछ अधिनियम और बाकी क्या चीज है, ये है उनके ईयर। मेरी बात समझना, अधिनियमों से कई बार क्वेश्चन आता है, be ready, previous year question देखो, वहां पर से तुम्हें मिलेगा। वन संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ अस्सी बिल्कुल सही है, सीधे सीधे मैच है इसलिए बता दे रहा हूं। पर्यावरण संरक्षण उन्नीस सौ छियासी बिल्कुल सही। वायु प्रदूषण नाइनटीन एटी वन, जल प्रदूषण नाइनटीन सेवेंटी फोर, तो बस एक के आगे एक लगा देना, दो तीन चार कर देना, हो जाएगा आंसर यही सही। आगे आ जाओ, निम्नलिखित में से किस राज्य में सर्वाधिक क्षेत्र वनों के अंतर्गत पाया जाता है? एक और बेहतरीन सवाल कैसा है, देखो जरा समझना मेरी बात को। निम्नलिखित में से किस राज्य में, निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से किस राज्य में सर्वाधिक क्षेत्र वनों के अंतर्गत पाया जाता है? आप सबने देखा, पढ़ा, बोला सर एमपी तो पहले नंबर पे है, वो तो ऑप्शन में नहीं दिख रहा, ऐसा धोखा क्यों? तो प्यारे बच्चे ऐसा धोखा इसलिए क्योंकि वन रिपोर्ट आए हुए बहुत टाइम हो गया है। दूसरा भी पढ़ो, तीसरा भी पढ़ो, छोड़ो कोई नहीं। तो आंसर क्या हो जाएगा? Arunachal Pradesh is the right right answer. तुम तीसरा दूसरा तीसरा कमेंट कर देना, और क्या लेंगे। चलो आ जाओ 94 पे आ जाओ। 94 पे तुम देखोगे ये क्वेश्चन कैसा है, तो सर ये क्वेश्चन महाजनपद से है, उठा करके मारो। कैसे? कुरु कौन है सबसे ज्यादा क्रूर था? इंद्र, तो इंद्रप्रस्थ हो गया। कौशल कौन है? कौशल तुम्हारा दोस्त है, कौशल श्रीवास्तव। पंचाल कौन है? अचित्र, ठीक है, काम्पिल्य भी इसकी कैपिटल होती है। वत्स कैसा है? कौशाम्बी, वत्स कौशाम्बी, ठीक है, इस तरह से मैच कर लेना, आंसर हो जाएगा। अब इसकी बात करें तो ए का डी, वन का डी, वन का डी, ये ये दो का ए, दो का सी, दो का पंचाल का सी, तो यही हो गया answer. Answer is the right right answer. तो तीसरे का ए, वत्स का ए, ठीक है ठीक है, गॉट इट, ये हो गया आंसर, ठीक है। चलो आगे आते हैं। ये है, है ना हमारी एक्सप्लेन्ड आंसर की भी आप इसमें देख सकते हो, पीडीएफ वगैरह में तो आपको ये लिंक वगैरह सब लगाए हुए हैं, आराम से करना। बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश कहाँ दिया था? वाह क्या बात है, तुम तो ये भी जानते होगे एकदम, वैशाली, राजगृह, सारनाथ, पावापुरी, तो बिना देर करे सारनाथ में दिया था, ठीक है, ये ध्यान रखना है। अच्छा आपने बताना है, आपने बताना है बुद्ध ने, आपने बताना है बुद्ध ने सांख्य दर्शन, बुद्ध ने सांख्य दर्शन की शिक्षा, सांख्य दर्शन की शिक्षा की शिक्षा किससे ली थी, किससे ली थी? मेरी बात समझ रहे हो क्या? चलो फटाफट कमेंट करो। आगे देखो, किसके शासनकाल में भारत में अंग्रेजी शिक्षा आरंभ की गई? तो मेरे भाई ज्यादा सोचना नहीं है, अंग्रेजी शिक्षा की बात करें तो लॉर्ड मेकाले, लॉर्ड मेकाले कब बना था यह आयोग? तो विलियम बेंटिक के टाइम में बना था। प्राथमिक शिक्षा में जो इंग्लिश है वो इन्हीं के दम पर आई। आगे देखिए 97, बात करें सुमेलित नहीं है, सुमेलित नहीं है। Indian struggle Subhash Chandra Bose, Indian unrest Valentine Chirol, India wins freedom Abul Kalam Azad, India divided Jawaharlal Nehru. नहीं, डिवाइड क्या करेंगे? डिवाइड कर दो प्रसाद, अगर डिवाइड प्रसाद करोगे तो क्या मिलेगा? फल मिलेगा। Rajendra Prasad is the right answer. आगे चलते हैं। हाँ अगला क्वेश्चन, सरकार की बात आती है तो भैया सरकार ओरिएंटेड सवाल कई बार आते हैं, योजनाओं के बारे में तो ध्यान से पढ़ना। उपरोक्त में से कितनी अटल बिहारी वाजपेयी के प्रधानमंत्री रहते प्रारंभ की गई जो योजनाएं हैं वो किसके? अटल बिहारी वाजपेयी। अटल बिहारी वाजपेयी की अगर बात करें तो दो हजार, माफ करना, 1998 से और 2004 के आसपास उनकी सरकार रही है, है ना, निन्यानवे के आसपास भी आपको देखने को मिलती है। तो स्वर्णिम चतुर्भुज योजना, प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना, किसान क्रेडिट कार्ड योजना, ये सब इन्हीं के टाइम पीरियड पे तो केवल तीन मिलती है। तिहत्तरवां संविधान संशोधन तो बहुत पुराना है।
आगे आ जाओ। भारतीयों द्वारा अंग्रेजी भाषा में प्रकाशित प्रथम समाचार पत्र था। भारतीयों द्वारा अंग्रेजी भाषा में, कौन सी भाषा में? अंग्रेजी भाषा में। कौन सा? हिंदू पेट्रियाट। आपने मुझे नाम बताना है कि हिंदू पेट्रियाट की शुरुआत किसने की थी, किसने की थी, किसने इसको बनाया था। आ रही है क्या बात समझ में? एक एक क्वेश्चन आपने ऐसा करना है कि भैया आपको वो याद हो जाए। साथ में आप इस प्रैक्टिस सेट को डाउनलोड करके अपने आप भी कर सकते हो। आप चाहते हो कि आपकी जेब में ये प्रैक्टिस सेट सुबह ही आ जाए तो आपको इस दिए गए नंबर पर संपर्क करना है और संपर्क करके आपको कुछ पैसे अदा करके, छोटा सा अमाउंट अदा करके या आपने प्रैक्टिस सेट लेना है। आप अगर को लगता है कि यार आपका प्रैक्टिस सेट तो इतना इतना कॉस्टली क्यों है, क्योंकि हम हर हफ्ते एक फ्रेश प्रैक्टिस सेट बनाते हैं, बिल्कुल सोच समझ के बनाते हैं कि ये पेपर आ रहा है तो इस पेपर में ये क्वेश्चन डाले जाएं ताकि बच्चों का रिवीजन प्लस कुछ अच्छी चीजें उसे सीखने को मिले और पेपर में वो घबराए नहीं। गाइडेंस भी देते हैं, आगे चीजें भी बताते हैं। ये सब चीजें आपको हमारे प्रैक्टिस सेट में मिलेगी। अगर इस प्रैक्टिस सेट में कोई त्रुटि पाई जाती है तो दोस्तों ऐसा हो सकता है कि टाइप वाइप करते हुए कुछ गलत हो गया हो, तो यार क्षमा माफी, ठीक है। चलो आगे देखते हैं। और यूट्यूब चैनल फॉलो कर लो मेरे भाई। प्रैक्टिस सेट आपका हर प्रैक्टिस सेट का सॉल्यूशन यहां पर एकदम डिटेल्ड मिलेगा। अगला क्वेश्चन, जो बच्चा 100 क्वेश्चन तक पहुंचा समझो वो सिलेक्शन तक पहुंचा। कहां पहुंचा? सिलेक्शन तक था। तो 100 क्वेश्चन का आंसर तुम बताओगे। बड़ा प्यारा क्वेश्चन है, सुभाष चंद्र बोस जी के बारे में बात हो रही है, कांग्रेस के अध्यक्ष चुनाव के बारे में बात हो रही है। दो बार वो अध्यक्ष बने, एक बार गांधी जी की इच्छा के साथ, एक बार गांधी जी की इच्छा के विरुद्ध। तो बस मामला वहीं पर समाप्त होता है पट्टाभी सीतारमैया का। तो फटाफट बता देना, जरूरत नहीं पड़ेगी। तो ये क्वेश्चन तुम्हारे लिए बड़ा वाला होमवर्क, बड़ा वाला होमवर्क मेरे प्यारे साथी। और लाइक मार देना यार अगर तुम्हें अच्छा लगता है तो एकदम फेक करके वहां पर लाइक कर देना। और वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। अगर वीडियो ज्यादा लंबी होती है तो एक्सप्लेनेशन रह जाती है, इसलिए अगर आपको लगता है कि वीडियो और जल्दी बनाओ तो हम और जल्दी बनाएंगे, लेकिन कमेंट सेक्शन में अपना सुझाव जरूर दें। अगर कुछ गलत लगता है तो वो भी बताएं। और दोस्तों हमारे चैनल में अपडेट भी आते रहते हैं, जिसमें भी जो भी अभी हमने डालना शुरू किया है धीरे धीरे, तो आप उसको भी यार शेयर करें, सब्सक्राइब करें, इस तरीके से बढ़ाएं, हमारा हौसला बढ़ाएं, हम तुम्हारा बढ़ाएंगे और तुम्हें सिलेक्शन तक ले जाएंगे। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। Thank you very very much.